virat Kohli का आज का बैटिंग देखकर,
मजा नहीं आ रहा है।
क्योंकि आरसीबी के लिए हर मैच नॉकआउट के समान हो चुका है।
बात तो सही है।
यहाँ से एक मैच भी हारना आरसीबी का प्लेऑफ का सपना चूर चूर कर सकता है।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
पहले तो आपने टॉस जीत के बैटिंग करने का फैसला लिया और आप उस टीम के खिलाफ खेल रहे हो जिसके लिए इस आईपीएल में ढाई सौ रन बनाना आम बात है।
बात तो सही है।
विराट कोहली ने तिरालीस बॉल पर इक्यावन रन बनाए, जिसमें चार चौके और एक छक्के मौजूद थे। ऐसा नहीं कि विराट कोहली स्टार्टिंग से ही स्लो खेल रहे थे। विराट कोहली ने पावर प्ले में शानदार बैटिंग किया, लेकिन पावर प्ले खत्म होने के बाद विराट कोहली लगभग पंद्रह ओवर तक खेले, लेकिन एक बाउंड्री नहीं लगा पाए।
ऐसा नहीं हो सकता।
आप टी ट्वेंटी में सात आठ ओवर खेल जाओ और बाउंड्री ना लगाओ तो ये एक तरह से खराब दिन ही माना जाएगा, क्योंकि विराट कोहली जैसा बैट्समैन जब तक क्रीज पे खड़ा रहे, चाहे टी ट्वेंटी हो चाहे ओडीआई हो, तो हमेशा से विराट कोहली बाउंड्री की तलाश में रहते हैं।
अच्छा।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
आप टी ट्वेंटी क्रिकेट में ज़्यादा देर तक सिंगल डबल नहीं खेल सकते, क्योंकि टी ट्वेंटी गेम आज के टाइम में बहुत फास्ट हो चुका है, क्योंकि आज के समय में सारी टीम 240-250 रन की टारगेट की तलाश में रहती है। इस तरह की बैटिंग से आरसीबी का ट्रॉफी जीतने का सपना सपना ही रह जाएगा, क्योंकि आरसीबी में नाम तो बड़े हैं लेकिन काम छोटे।
कैसा लगा मेरा मजाक?
तो आप सब विराट कोहली का आज का बैटिंग के बारे में क्या सोचते हैं, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर अपनी राय दीजिएगा। तो ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं रॉकी राजपूत मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।